हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ मीता। मेरे चैनल Cook With Meeta में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही यूज़फुल सी रेसिपी homemade strawberry crush, वो भी बिना प्रिजर्वेटिव के और केवल तीन INGREDIENTS से। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए strawberry crush बनाना शुरू करती हूँ, वो भी बहुत ही Easy तरीके से। मैंने यहाँ पर 200 ग्राम फ्रेश स्ट्रॉबेरीज़ लिया है। कोशिश करिएगा strawberry अच्छे रेड कलर के हों और मीठे हों। तो मैं इसे पहले छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी। इसके लिए पीछे का हिस्सा हटा दूँगी और इसे इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लेती हूँ। इसी तरह से सारे स्ट्रॉबेरीज़ को काट लूँगी। यहाँ पर सारे स्ट्रॉबेरीज़ को कट कर लिया है मैंने। इसमें से 2-3 टेबल स्पून स्ट्रॉबेरीज़ का पेस्ट बना लेती हूँ। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। देखिए strawberry पेस्ट बना लिया है मैंने। अब नेक्स्ट स्टेप देख लेती हूँ। अब एक पैन में ये सारे स्ट्रॉबेरीज़ डाल दूँगी और ये 3/4 कप चीनी डाल रही हूँ, यानी 180 ग्राम चीनी है। जैसे 200 ग्राम स्ट्रॉबेरीज़ में 180 ग्राम चीनी लिया है मैंने। अगर स्ट्रॉबेरीज़ थोड़ी खट्टी है तो आप थोड़ी सी चीनी की क्वांटिटी बढ़ा लें। स्ट्रॉबेरीज़ के टेस्ट के हिसाब से आप चीनी घटा या बढ़ा सकते हैं। अभी चीनी को मेल्ट होने देंगे, फ्लेम को लो रखेंगे और बीच-बीच में चलाते हुए लो फ्लेम पर ही चीनी को मेल्ट होने दूंगी। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। देखिए चीनी मेल्ट होने लगा है और इसे हमें लगातार चलाते रहना है। यहाँ देखिए चीनी अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है। तो इस स्टेज पर मैं इसमें ये जो strawberry का पेस्ट बनाया था ना, वो डाल देती हूँ। अब इसे मिक्स कर लूँगी। फ्लेम को लो टू मीडियम रखते हुए इसे गाढ़ा होने तक पकाना है। देखिए उबाल आने लगा है और हमें इसे तब तक पकाना है जब तक स्ट्रॉबेरीज अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। और लगातार चलाते हुए स्पैचुला से इस तरह से स्ट्रॉबेरीज़ के पीसेस को मैश भी करती जाऊंगी। strawberry वैसे तो सीजनल फ्रूट है, हर वक्त मार्केट में अवेलेबल होता नहीं है। तो अगर strawberry crush या सिरप बनाकर स्टोर कर लेंगे ना, तो इससे आप बहुत सारी रेसिपी बना सकते हैं। स्पेशली बच्चों को इसका फ्लेवर बहुत पसंद होता है। तो आप इससे milkshake, ice cream, cake, pudding, pastry और बहुत सारे डेजर्ट बना सकते हैं। जब ये आधा से ज़्यादा पक जाए तो फ्लेम को लो कर दें। और अब मैं इसमें 1 टीस्पून Lemon Juice डाल रही हूँ, जिससे चीनी ना क्रिस्टलाइज्ड नहीं होगी। देखिए ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है, तो मैं इसे चेक कर लेती हूँ।
प्लेट में दो तीन ड्रॉप क्रश डाल रही हूँ और इसे ठंडा होने दूँगी। अब प्लेट को थोड़ा सा कर्व करती हूँ और देखिए ये नीचे आते आते रुक गया, इसका मतलब क्रश हो गया है। एक तरीका और है इसे चेक करने का, इस तरह से थोड़ा सा क्रश उंगलियों के बीच रख कर देखिए, ये देखिए दो तार बनने लगा है, तो समझिए कि क्रश हो गया है। कितना खूबसूरत इसका कलर आया है। तो अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। मैं आपको दिखाती हूँ इसकी कंसिस्टेंसी। देखिए कितनी थिक है ये और कलर भी कितना प्यारा आया है इसमें। इसकी सबसे ख़ास बात यह है कि ना कोई इसमें आर्टिफिशियल कलर मिलाया है और ना ही कोई आर्टिफिशियल फ्लेवर है। इसका खुद का ही इतना खूबसूरत कलर होता है और इसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी होता है। कुछ भी आर्टिफिशियल मिलाने की ज़रूरत ही नहीं है। इसे आप शीशे के जार में भरकर छः महीने से भी ज़्यादा फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। जार आपका नीट एंड क्लीन और बिल्कुल सूखा होना चाहिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। और आपकी strawberry crush कैसे बनी और आपने इससे क्या-क्या बनाया, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।